सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं again multibagger Diwali picks 2023 stock count 4 1 2 3 तीनों ही आपको इस वीडियो में इस प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आपको सिंपल तीन चीज़ कर सकते हो, या तो आप आ जाओ चैनल पे और प्लेलिस्ट सेक्शन में आओ, उसके बाद यहाँ पे आपको एक ही प्लेलिस्ट देखने मिलेगा, उसमें तीन वीडियोस रहेंगे। अभी दो वीडियोस है क्योंकि एक मैंने अभी तक अपलोड नहीं करा है, तो आप अगर इस वीडियो को थोड़ा लेट से देख रहे हो तो इसमें और भी वीडियोस हो चुके होंगे। आप इस सीरीज़ को पूरा बिंज वॉच करो, आपको बहुत मज़ा आएगा। दूसरी बात, मैं इस सीरीज़ का लिंक आई बटन पे वीडियो के एंड स्क्रीन में भी प्रोवाइड कर दूंगा, तो जहां से आपको देखना है आप जा करके देख सकते हो। बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूँ। दिवाली में आ, लोग आ, जो है मार्केट में कुछ इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लोग अलग-अलग तरह के स्टॉक्स बाई करते हैं। तो कुछ ऐसे स्टॉक्स जो अभी दिवाली के टाइम पे बहुत अच्छे अपॉर्चुनिटी पे मौजूद है, और इसमें तीन मेन क्राइटेरियाज हैं। पहला क्राइटेरिया ये है कि इस तर, ये जो स्टॉक्स है आप इसे पाँच सात साल आराम से होल्ड कर सकते हो। दूसरा क्राइटेरिया ये है कि इन स्टॉक्स को आप बाई एंड फॉरगेट कर सकते हो, मतलब खरीद के आप भूल जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है, स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म करेंगे, आपको रोज़ रोज़ इसके, इसको ट्रैक नहीं करना होगा, तो बाई एंड फॉरगेट, ठीक है। तीसरा जो होता है सबसे इंपॉर्टेंट है विच इज़ सेकुलर ग्रोथ, ठीक है। सेकुलर ग्रोथ मतलब लगातार ये जो है ग्रो करता जाए, यहाँ पे कोई सिक्लिकल वाली बात नहीं है कि यार इस टाइम पे ये ग्रो नहीं करता है, इसमें जो है अभी मार्केट में ऐसा सिनेरियो है तो ये स्टॉक इफेक्ट हो जाएगा, ये वो सेकुलर ग्रोथ है, हमेशा जो है बढ़ता रहेगा स्टॉक। और अगर फंडामेंटल्स अच्छे होंगे तो टेक्निकल्स डेफिनेटली अच्छे होंगे, जिससे आपका फ़ायदा होगा। आगे बात करते हैं, रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है, तो आप इसे वॉच लिस्ट में रख सकते हो, स्टॉक्स को देख सकते हो, ट्रैक करो, उसके बाद आपको जो सही लगे अपने एनालिसिस के हिसाब से आप वो करो। आगे बढ़ते हैं, स्टॉक का नाम है पॉलीकैब इंडिया। अगर आप इस चैनल को देखते हो तो आपको पता होगा मैंने पहले भी पॉलीकैब इंडिया के बारे में बात किया हुआ है इसी चैनल पर। खैर बहुत पहले बात कर रहा था तो ठीक है, फिर से बात करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप मार्केट कैप देखोगे 77,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप हो चुका है। अगर आप पी रेशियो देखोगे तो 47.9 मतलब 48 के आसपास का पी रेशियो है। इंडस्ट्री पी 31.8 के आसपास है, तो इंडस्ट्री पी से ज़्यादा है ऑब्वियसली। और स्टॉक पी जो है मुझे लगता है, मैं 47.9 ना मैं इसे बहुत ज़्यादा कहूँगा, बहुत ज़्यादा इन द सेंस ना इसे मैं ओवर वैल्यूड कहूँगा ना इसे मैं अंडर वैल्यूड कहूँगा। स्टॉक मुझे लगता है रीजनेबल वैल्यूएशन पे है, सही वैल्यूएशन पे है। और अगर आगे बात करें इसके फंडामेंटल्स के बारे में, सबसे पहले थोड़ा बिजनेस अगर आप जानना चाहते हो तो मैं आपको सिंपल बता दूं कि यहाँ पे जो है कंपनी वायर्स एंड केबल्स में काम करती है एंड उसी के अलाइड प्रोडक्ट्स जैसे कि fan, switch gears, switches, LED lights, luminaries, solar inverters, pumps, इन सब में मेनली कंपनी जो है काम करती है और इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स बनाती है और कुछ नहीं, सिंपल वाली बात है।
और यहाँ पे बिजनेस सेगमेंट अगर आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो, वायर्स एंड केबल इसका पहला सेगमेंट है जो सिंपल है, क्या एक्सप्लेन करूँ मैं वायर्स एंड केबल्स को। F M E G fast moving electronic goods मैंने आपको बता दिया, फैन और सोलर ल्यूमिनरीज, ये वो इन्वर्टर्स जो मैंने आपको बताया, स्विचेस, ये सब। एंड अदर्स में जो है ई पी सी बिजनेस है इनका, बस सिंपल है। मेनली जो है फर्स्ट और सेकंड ही है और थर्ड वाला बहुत कम रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करता है। <clears throat> सॉरी, आगे बढ़ते हैं। ये तो एक बेसिक जो है आपको मैंने बिजनेस बता दिया, डिटेल में जानना है तो आप एनुअल रिपोर्ट पढ़ सकते हो या फिर इसके जो पीपीटीज़ होते हैं, ये जो पीपीटीज़ होते हैं, कॉन कॉल्स होते हैं, इनको आप जो है पढ़ सकते हो, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस में आते हैं, देखते हैं कंपनी कैसा क्या कर रही है। अगर आप देखोगे पहले पाँच साल में जो है ग्रोथ थोड़ा कम था, सेल्स ग्रोथ सिक्सटीन परसेंट का होता था, तीन साल में सेवनटीन परसेंट का एवरेज आने लगा और टी टी एम में जो है ट्वेंटी परसेंट का सेल्स ग्रोथ होने लगा। मुझे लगता है धीरे धीरे जो है सेल्स ग्रोथ इंक्रीज हो रहा है और ये बहुत अच्छी बात है एक्चुअली। ट्वेंटी परसेंट का sales growth is very good और सिक्सटीन सेवनटीन परसेंट कम नहीं कहूँगा, बट इट्स डिसेंट और ट्वेंटी परसेंट इज़ गुड। और आगे अगर और इंक्रीज़ होता है तो देन आपको पता है कि जो है इंक्रीज़ होगा, मुझे लगता है ऐसा। बाकी इंक्रीज़ होता है तो बहुत अच्छी बात है। प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में अगर बात करें, पाँच साल का अट्ठाईस परसेंट है, वेरी गुड। तीन साल का अट्ठारह परसेंट है, इट इज़ डिसेंट. लेकिन अगर आप टी टी एम का देखोगे, ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का फिफ्टी टू परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ आ रहा है, तो फिफ्टी टू परसेंट का profit growth is actually very very good, बहुत अच्छी बात है। अगर आप इसके नंबर्स में देखोगे तो पहले मार्जिन जो है थोड़ा श्रिंक हो गया, टेन परसेंट हो गया था, उसके बाद मार्जिन वापस से जो है अब फोर्टीन परसेंट पे जा चुका है। पहले मार्जिन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन परसेंट के आसपास हुआ करता था, उसके बाद जो है ये श्रिंक हुआ था और अब वापस से ये जो है मार्जिन ऊपर जा रहा है। इसके वजह से सेल्स ग्रोथ अच्छी तो आ ही रही है, उसके ऊपर प्रॉफिट ग्रोथ और भी अच्छी आ रही है। आगे बढ़ते हैं, अगर बात करें ईपीएस ग्रोथ के बारे में तो आप देख सकते हो पहले ग्यारह बारह तेरह रुपये हुआ करता था, फिर उसके बाद sixteen, twenty five, thirty five, fifty, fifty nine, sixty, eighty four, one hundred seven, किस तरह से जो है ईपीएस ग्रोथ हुआ है आप खुद ही देखो। सोलह रुपये और कब एक सौ सात रुपये हो गया। तो ईपीएस ग्रोथ ये इसी को इस, इसी चीज़ को ईपीएस ग्रोथ कहते हैं। खैर आगे अगर आप देखोगे रिटर्न ऑन इक्विटी तो देख सकते हो उन्नीस बीस परसेंट के आसपास ही रिटर्न ऑन इक्विटी रहता है, विच इज़ परफेक्टली फाइन, कोई भी दिक्कत नहीं है। आ, मुझे लगता है अच्छा है। बैलेंस शीट के ऊपर चले तो सेवन थाउजेंड करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, बोरिंग्स जो है लगभग दो सौ करोड़ की बोरिंग्स है एंड दो सौ करोड़ में से तीन करोड़ का लॉन्ग टर्म बोरिंग है, शॉर्ट टर्म बोरिंग फिफ्टी वन फिफ्टी सिक्स करोड़ का शॉर्ट टर्म बोरिंग है एंड लीज लाइबिलिटीज फिफ्टी फोर करोड़ के हैं। मतलब कंपनी लगभग जीरो डेट कंपनी है, जितना बोरिंग है सब शॉर्ट टर्म में है एंड वो भी बहुत छोटा है, मतलब डेढ़ सौ करोड़ का बोरिंग है एंड रिजर्व कितने हैं, वन सॉरी सेवन थाउजेंड करोड़ के रिजर्व्स हैं, तो मतलब लगभग डेट फ्री आप इसे कह सकते हो, थोड़ा मोरा डेट है वो भी बहुत कम। सी डब्ल्यू आई पी के बारे में बात करें तो दो तीन सौ करोड़ के आसपास का सी डब्ल्यू आई पी चलता है। अगर इन्वेस्टर्स के ऊपर बात करते हैं तो 66 परसेंट के आसपास का प्रमोटर होल्डिंग है, एफ I I's का होल्डिंग जो है साढ़े बारह परसेंट के आसपास है, डी I S का होल्डिंग जो है लगभग आठ परसेंट है और पब्लिक का होल्डिंग जो है साढ़े तेरह परसेंट है। अगर मैं इसको थोड़ा एक्सपेंड करके देखूँ तो यस, इसमें जो है चार परसेंट अब बाहर निकाल दो तो यहाँ पे आ, मैं इसे अप्रॉक्सीमेटली थर्टीन पकड़ता हूँ, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली थर्टीन में से फोर माइनस करोगे नाइन परसेंट, नाइन परसेंट जो है वो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं। मैं हमेशा कहता हूँ रिटेल इन्वेस्टर्स जितने कम उतनी बढ़िया बात, और यहाँ पे नाइन परसेंट एक्चुअली बहुत कम है, तो ये एक बहुत अच्छी बात होती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत बढ़िया लगा मुझे। ओवरऑल फंडामेंटल्स के बारे में हमने बात कर ली है, ग्रोथ के बारे में हमने बात कर ली है, प्रॉफिट्स के बारे में, ईपीएस के बारे में हमने सब के बारे में बात कर ली है, और फंडामेंटल्स यहाँ पे ख़त्म होते हैं। अगर आपको लग रहा है टेक्निकल्स कहाँ है, तो मैं दो तीन वीडियो से लगातार आपको कह रहा हूँ कि टेक्निकल्स हम तब डिस्कस करते हैं जब आपको परसेंटेज में रिटर्न्स चाहिए, लेकिन जब आपको मल्टीपल्स में रिटर्न्स चाहिए तो हम टेक्निकल्स के बारे में डिस्कस नहीं करते, हम फंडामेंटल्स के बारे में ज़्यादा डिस्कस करते हैं और उसी पे फोकस करते हैं। आप जितना लॉन्ग टर्म में जाओगे टेक्निकल्स का इंपॉर्टेंस उतना ही कम होता जाएगा, फंडामेंटल्स का या बिजनेस का इंपॉर्टेंस जो है उतना ही ज़्यादा होता जाएगा। एंड इसी का वाइस वर्सा, जितना शॉर्ट टर्म में जाओगे टेक्निकल्स का इंपॉर्टेंस उतना बढ़ेगा एंड बिजनेस एंड फंडामेंटल का इंपॉर्टेंस उतना घटेगा। खैर, इस इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया था पाँच सात दस साल आप इसे होल्ड कर सक कर, कर सकते हो, सेकुलर ग्रोथ स्टॉक है, तो लॉन्ग टर्म के बारे में बातचीत हो रही थी तो ऑब्वियसली फंडामेंटल्स की ही ज़रूरत है हमें, बिजनेस की ज़रूरत है, टेक्निकल्स की ज़रूरत है नहीं, तो मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ इसी वजह से। बाकी ठीक है यार, एंड करते हैं वीडियो को। मैं आपको एंड में दो तीन चीज़ बताना चाहूँगा। पहली चीज़ कि यार यहाँ पे कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है। एज यूजुअल आप वॉच लिस्ट में रखो, ऑब्जर्व करो, देखो, एनालाइज करो, फिर जो मर्जी आप आपकी मर्जी के हिसाब से करो। फाइनेंशियल एडवाइजर हैं तो उनसे पूछ के करो। दूसरी बात कि यहाँ पे जो है सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, बेल आइकन प्रेस करना और भी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आगे बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं, तो उनके लिए बहुत ज़रूरी है। खैर एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा तो मैंने बता दिया, लाइक शेयर कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना वीडियो को। जय हिंद एंड thanks for watching.